जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर, जहां हम अग्निवीर भर्ती परीक्षा की आपको निःशुल्क तैयारी करवा रहे थे। साथियों, हम मैथ्स पढ़ रहे थे और मैथ्स में हमारा जो टॉपिक चल रहा था प्रॉफिट एंड लॉस, उसका एक लेक्चर हमने कंप्लीट कर लिया था और एक लेक्चर में हमने दो टाइप के बारे में पढ़ लिया था। आज हम उस चैप्टर में आगे और कौन-कौन सी टाइप्स होती हैं और किस वैरायटी के प्रश्न यहाँ से बनने की संभावनाएं रहती हैं, उनके बारे में आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। आज का जो हमारा टाइप है वो है टाइप थ्री। दो टाइप हम इससे पहले वाले लेक्चर में पढ़ चुके थे। टाइप थ्री जो है वो है जब क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य में बदलाव किया जाता है, यानी कि हमारे सामने ऐसे प्रश्न आ जाए जिसमें क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य में बदलाव कर दिया जाए, तो इस तरह के प्रश्नों को कैसे सोल्व किया जाता है उसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, एक प्रश्न मेरे सामने यहाँ पर लिखा हुआ है कि एक वस्तु को जब दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाता है, यदि वस्तु चौबीस रुपये ज़्यादा में बेची जाती, एक वस्तु को दस परसेंट लाभ पर बेचा जाता है, ठीक है, कोई वस्तु किसी व्यक्ति ने दस परसेंट लाभ पर बेच दी, अगर वो उसी वस्तु को चौबीस रुपये ज़्यादा में बेचता तो उसको क्या होता, बारह परसेंट का लाभ होता। यानी कि दस परसेंट से हटकर कितने का लाभ हो जाता, बारह परसेंट का लाभ हो जाता। तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, अपने को वस्तु का क्या पूछा है, क्रय मूल्य पूछा है, ठीक है। चलिए कैसे करेंगे देखिए, अगर उस वस्तु को उसने स्टार्टिंग में कितने में बेचा, तो दस प्रतिशत में उसने क्या किया, बेचा, ठीक है। उसने उस वस्तु को दस प्रतिशत में बेचा, अगर वह चौबीस रुपये ज़्यादा में बेचता तो उसको क्या होता भैया, बारह प्रतिशत का लाभ होता। पहले कितना लाभ हो रहा था, दस प्रतिशत का, अब कितना होगा, बारह प्रतिशत का। बारह प्रतिशत का लाभ कब होगा, जब उसने क्या किया, चौबीस रुपये ज़्यादा में उसको बेचा। यानी कि अगर वो चौबीस रुपये ज़्यादा में बेच रहा है तो उसको जो लाभ है वो दस प्रतिशत की जगह कितना हो रहा है, बारह प्रतिशत। यानी कि कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, दो प्रतिशत की वृद्धि हुई। ये बात समझ में आई कि नहीं आई? कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, दो प्रतिशत की वृद्धि हुई। यानी कि दस प्रतिशत से सीधा बारह प्रतिशत में चला गया, दो प्रतिशत की वृद्धि हुई। कितने रुपए ज़्यादा में बेचना चाह रहा था वो, चौबीस रुपये ज़्यादा में। यानी कि ये जो दो प्रतिशत की वृद्धि है ये किसके बराबर है, चौबीस रुपये के। तो हम क्या कह सकते हैं कि ये जो दो प्रतिशत की वृद्धि है ये चौबीस रुपये के बराबर है। इसका मतलब एक प्रतिशत कितना हो जाएगा, बारह रुपये, ठीक है। दो से हमने ट्वेंटी फोर को डिवाइड किया तो कितना है, बारह, ठीक है। अपने को क्या निकालना है, क्रय मूल्य, मतलब कि हंड्रेड प्रतिशत निकालना है। तो बारह को क्या करा, उधर से भी गुणा किया तो इधर भी क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। कितना आ गया, हंड्रेड परसेंट बारह सौ रुपये। तो ये जो बारह सौ रुपये हैं ये अपना क्या हो गया, आंसर, यानी कि क्रय मूल्य कितना आया, बारह सौ रुपये आया। ठीक है, बड़े ही आसान टाइप के प्रश्न हैं, बस अपने को पता होना चाहिए कि क्वेश्चन जम कैसे रहा है। ठीक है, बात समझ में आई। स्टार्टिंग में उसने दस प्रतिशत में बेचा था, फिर क्या किया, बारह प्रति चौबीस रुपये ज़्यादा में बेचा तो बारह प्रतिशत का फ़ायदा हुआ। वो जो फ़ायदा था कितना हुआ, दो प्रतिशत, तो हमने दोनों को क्या कर दिया, बराबर कर दिया, क्योंकि दो प्रतिशत का जो फ़ायदा हुआ वो चौबीस रुपये के बराबर ही होगा। उधर दो प्रतिशत ज़्यादा हुई जब हम इधर चौबीस रुपये ज़्यादा में बेच रहे हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, इसी टाइप पर एक और क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, वो देख लीजिए। एक वस्तु को पाँच प्रतिशत की हानि में बेचा जा रहा है। पाँच प्रतिशत की हानि में मतलब माइनस हानि में क्या किया जा रहा है, बेचा जा रहा है। यदि इसको नब्बे रुपये अधिक में बेचा जाता तो दस प्रतिशत का क्या होता, लाभ होता। दस प्रतिशत का लाभ कब होता, जब इसको नब्बे रुपये ज़्यादा में बेचा जाता। नब्बे रुपये ज़्यादा में बेचा जाता तो कितना, दस प्रतिशत। अपने को क्या निकालना है, क्रय मूल्य। तो अब देखो ध्यान से समझने वाली बात यह है, वहाँ पर दोनों में अपने को लाभ हो रहा था, ठीक है, तो हमने डायरेक्ट कर दिया कि दस से बारह हुआ तो दो ज़्यादा हो गए। यहाँ पर स्टार्टिंग में पाँच परसेंट की हानि हो रही है, हानि हो रही है मतलब कि पीछे, यानी कि माइनस फाइव लिखा हमने। अब माइनस फाइव से अपने को जंप किया कहाँ पर, कहाँ पर जंप किया, दस प्रतिशत पर, ठीक है। वैसे भी मैंने स्टार्टिंग में बताया था, आप लोग ऐसे भी देख सकते हैं, पाँच प्रतिशत की हानि है तो कितना हो जाएगा, हंड्रेड से नाइन्टी फाइव हो जाएगा। उधर दस प्रतिशत का लाभ है तो कितना हो जाएगा, वन। तो ये कितना आया, फाइव और वन, कितना आया, फिफ्टीन, ठीक है। यानी कि अपने को फिर जो हुआ वो किसके इक्वल हुआ, फिफ्टीन प्रतिशत। कितना प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत। ये जो पंद्रह प्रतिशत है वो किसके बराबर है, नब्बे के बराबर होगा। चीज़ आपको समझ में आई गई थी। पंद्रह प्रतिशत किसके बराबर, नब्बे के। तो यहाँ से एक प्रतिशत किसके बराबर हो जाएगा, पंद्रह बटे नब्बे। अपने को सौ प्रतिशत निकालना है तो क्या हो जाएगा, नब्बे सौ। ये किससे कितने टाइम कैंसिल हुआ, सिक्स टाइम। तो आंसर कितना आ गया, छः सौ रुपये। छः सौ रुपये अपना क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। बड़ा ही आसान सवाल है, बस आप लोगों को ये याद रखना है, अगर हानि दी हुई होती है तो हमको वो माइनस में लिखनी है, ठीक है।
एक तरफ हानि है एक तरफ लाभ है, तो हानि हमने किस में लिखी, माइनस में लिखी, ठीक है। दोनों तरफ हानि होते तो हम ऐसा नहीं करते, फिर हम अलग तरीके से करते। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। चलिए दोनों तरह के क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गए। लाभ हुआ, बस हमको क्या करना है, देखना है कि कितना ज़्यादा हो रहा है। जितना ज़्यादा हो रहा है हमने रुपयों के बराबर उनको कर दिया और अपना आंसर आ गया। चलिए आगे अब एक और टाइप हमारे पास में आई है जिसका नाम है जब दो वस्तु बेचें व खरीदें। अभी तक हम एक ही वस्तु की बात कर रहे थे, अब हमारे पास क्या है, अगला जो टाइप है वो है जब दो वस्तु बेचें और खरीदें। जब दो वस्तुओं को हम बेचें और दो वस्तुओं को खरीदें तो क्या होता है। यहाँ पर बहुत सारा मैटर मैंने लिख रखा है, ये चीज़ आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। बिल्कुल ट्रिकी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपको क्वेश्चन इस टाइप के क्वेश्चन दिख जाए तो बस बिल्कुल चुटकियों में आप उसे हल कर सकते हैं। देखिए, जब दो वस्तुओं में क्रय मूल्य समान हो, जब दो वस्तुओं में क्या समान हो, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य समान होना चाहिए। यहाँ पर ये नोटिस कर लो बस आप लोग। अगर क्रय मूल्य समान हो, एक वस्तु को आर प्रतिशत के लाभ पर तथा दूसरी वस्तु को आर प्रतिशत की हानि पर बेचा जाता है, तो इस प्रकार के संपूर्ण सौदे में न तो लाभ होता है और न ही क्या होती है, हानि। न तो लाभ है और न ही क्या है, हानि, यानी कि नो प्रॉफिट नो लॉस। दो वस्तुओं को जब समान दर से बेच रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं, समान दर से बेच रहे हैं और उनके क्रय मूल्य भी समान है, तो फिर इस तरह का जो सौदा होता है उस सौदे में हमको न लाभ होता है न हानि होती है, यानी नो प्रॉफिट नो लॉस। बस आपको ये याद रखना है क्रय मूल्य कैसा होना चाहिए, समान होना चाहिए। वहीं पर यदि दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान है, वहाँ पर क्रय मूल्य समान था, अगर क्रय मूल्य समान न हो और क्या समान हो, विक्रय मूल्य समान हो, और एक को आर प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया जाए, दूसरे को आर प्रतिशत की हानि पर बेच दिया जाए। एक को तो आर प्रतिशत की किस पे बेचा जा रहा है, लाभ पर, और एक को आर प्रतिशत की किस पे बेचा जा रहा है, हानि पर। तो इस प्रकार का जो संपूर्ण सौदा होता है उसमें क्या होती है, हानि होती है। उसमें क्या होती है, हानि होती है। अगर क्रय मूल्य समान हो तो न लाभ होगा न हानि होगी, यानी कि नो प्रॉफिट नो लॉस। लेकिन अगर विक्रय मूल्य समान है और एक वस्तु को आपने आर प्रतिशत यानी कि समान प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया और दूसरे को उसी प्रतिशत की हानि पर बेच दिया, तो उस कंडीशन में, उस सौदे में आपको हमेशा क्या होगी, हानि होगी। और वहाँ पर जो प्रतिशत हानि निकालने का सूत्र होता है वो होता है आर गुणा आर डिवाइडेड बाई सौ, यानी कि आर स्क्वायर डिवाइडेड बाई हंड्रेड। ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए। एक कंडीशन तो वो है जहाँ पर क्रय मूल्य समान है, और आर प्रतिशत की लाभ पर ही बेचा, हानि पर ही बेचा, तो नो प्रॉफिट नो लॉस। दूसरी कंडीशन ये है कि अगर विक्रय मूल्य समान हुआ तो क्या करेंगे? अगर विक्रय मूल्य समान हुआ तो ऐसे सौदे में आपको हमेशा हानि होगी, और हानि क्या होगी? आर गुणा आर बाई सौ। ठीक है, क्वेश्चंस में अप्रोच करते हैं, बिल्कुल सिंपल, दो सेकंड का क्वेश्चन, ज़्यादा आपको परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। देखिए, दो वस्तुएं जिनमें प्रत्येक का क्रय मूल्य आठ हज़ार रुपये है, एक को बीस प्रतिशत के लाभ पर तथा दूसरी को बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा गया, तो संपूर्ण सौदे में क्या होगा? क्रय मूल्य क्या है यहाँ पर? यहाँ पर जो क्रय मूल्य है, क्रय मूल्य वो कितना है? आठ हज़ार है, यानी कि क्रय मूल्य क्या है? समान। और अभी अभी मैंने आप लोगों को कहा अगर क्रय मूल्य समान है और प्रतिशत भी समान है लाभ और हानि का, तो ऐसे कंडीशन में क्या होता है? नो प्रॉफिट नो लॉस, यानी कि न तो लाभ और न ही, देखो, न तो लाभ और न, इसके क्या हो गया, हम्म, न तो लाभ और न ही हानि, यानी कि नो प्रॉफिट नो लॉस। ठीक है, बात समझ में आई? इस तरह के सौदे में हमने क्या देखा बस कि क्रय मूल्य क्या है इसका, समान है। जब क्रय मूल्य समान है और लाभ और हानि प्रतिशत भी समान है, तो इस तरह के जो संपूर्ण सौदे में न तो लाभ होता है और न ही हानि होती है। एक और क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, एक वस्तु जिसके प्रत्येक का विक्रय मूल्य छः हजार रुपये है, प्रत्येक का यानी कि प्रत्येक का, का मतलब क्या हो गया, दोनों का, दोनों का जो विक्रय मूल्य है वो छः हजार रुपये है। एक को पंद्रह प्रतिशत के लाभ पर बेचा गया और एक को पंद्रह प्रतिशत की हानि पर बेचा गया, तो संपूर्ण सौदे में क्या होगा? इस तरह का जो मैंने बताया था आपको, हमेशा इसमें क्या होती है, हानि होती है, और हानि जो हम निकालते हैं वो क्या होती है, आर गुणा आर डिवाइडेड बाई हंड्रेड, यानी कि रेट कितनी दी हुई है पंद्रह, दूसरी भी पंद्रह, डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा हंड्रेड। पंद्रह को पंद्रह से किया तो कितना आया two two five divided by hundred, इसका मतलब टू पॉइंट टू फाइव प्रतिशत अपना क्या हो गया हानि, टू पॉइंट टू फाइव प्रतिशत अपनी क्या हो गई हानि हो गई। ठीक है, बस अंतर इतना सा है कि दोनों में आपको ये याद रखना है क्रय मूल्य समान है, रेट भी समान है, तो कुछ भी नहीं होगा, यानी कि नो प्रॉफिट नो लॉस। लेकिन वहीं पर अगर विक्रय मूल्य हैं जो इक्वल दिया हुआ है तो फिर वहाँ पर आपको एक फॉर्मूले का यूज करना होगा, और हमेशा उस सौदे में जो है, हमेशा उस सौदे में हानि होती है। क्या होती है? हानि होती है। ठीक है, बात समझ में आई। आगे चलें, देखिए अगला जो है, अगला एक और टाइप हमारे पास आया, टाइप है वस्तु पर आधारित, यानी कि type number five. Type number five जो हमारा है वो है वस्तु पर आधारित। वस्तु पर आधारित जो प्रश्न होते हैं उनको किस तरह से सोल्व किया जाता है, ध्यान से देखिएगा। वस्तु पर आधारित प्रश्नों को हल करने के लिए हम एक सूत्र का प्रयोग करते हैं, एक डायरेक्ट मेथड का यूज करते हैं, जिसमें परसेंटेज लाभ या हानि निकालने के लिए अपने को कुछ भी नहीं करना है। खरीदी वस्तु माइनस बेची वस्तु अपॉन बेची वस्तु मल्टीप्लाई हंड्रेड, यानी कि हमको अगर कोई वस्तु हमने खरीदी बेची है, ठीक है, तो फिर वहाँ पर अगर आपको लाभ हानि प्रतिशत निकालना है तो लाभ हानि प्रतिशत निकालने के लिए आपको बस इस सूत्र का यूज करना है कि हमको जो वस्तुएं हमने खरीदी है उसमें से बेची वस्तु को माइनस कर दो और जो वस्तु हमने बेची है उससे भाग लगा के सौ से क्या कर दो, गुणा कर दो, तो अपना लाभ और हानि प्रतिशत आ जाएगा। बड़ा ही आसान है ये। ठीक है, देखिए सारी टाइप्स बहुत ईजी हैं, बस हम लोगों को समझ में आना चाहिए कि कौन सी टाइप में क्या करना है, क्योंकि ऐसे तो अगर हम क्वेश्चंस देखते रहेंगे, टाइप्स पढ़ते रहेंगे तो टाइप्स तो बहुत सारी तरह की हो सकती है, क्योंकि अलग-अलग वैरायटी के क्वेश्चंस हमें देखने को मिलते हैं। कई बार एग्जाम में कोई नया क्वेश्चन आ जाता है, लेकिन अगर हमारा बेसिक क्लियर है तो हमें ऐसे घबराने वाली ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के क्या है, बराबर है। यानी कि पंद्रह वस्तुओं का जो लागत मूल्य है वो बारह वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है। अपने को प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करनी है, तो ठीक है, अगर हमें प्रतिशत लाभ या हानि क्या करना है, ज्ञात करना है, तो देखो क्या हो जाएगा, प्रतिशत लाभ ओब्लिक कर दो हानि। ठीक है, प्रतिशत लाभ हानि अगर अपने को ज्ञात करनी है, पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य, पंद्रह वस्तुओं का लागत मूल्य बारह वस्तुओं के लागत मूल्य के विक्रय मूल्य के क्या है, बराबर है। अब बेचा क्या है हमने बारह, ये भी क्या हो गया, नीचे भी बारह आएगा, यहाँ क्या हो जाएगा सौ। कितना आया, तीन बटा बारह गुणा सौ। तीन से ये बारह कितने टाइम कैंसिल हुआ, फोर टाइम, तो ये कितना आया हंड्रेड बाई फोर, यानी कि पच्चीस प्रतिशत।
पच्चीस प्रतिशत अपना क्या हो गया आंसर। आसान है, बस अपने को कुछ भी नहीं करना, फॉर्मूले में डायरेक्ट वैल्यू पुट करनी है, सीधा अपना आंसर निकल के आ जाएगा। बस ये आपको याद रखनी है, ठीक है। समझ में आई बात, क्लियर है? आगे चले, ये भी बड़ा आसान सा प्रश्न था। देखिए एक और क्वेश्चन कि जितना लाभ उतनी हानि। अपना जो अगला टाइप है वो है जितना लाभ उतनी हानि, यानी कि हमें इस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे जहां पर आपको जो लाभ होगा वो उतना ही होगा जितनी आपकी क्या है, हानि है। यानी कि जितना लाभ है उतनी ही हानि हो। तो इस तरह के प्रश्नों को कैसे करते हैं ध्यान से देखिएगा। एक वस्तु को 540 रुपये में बेचने पर उतना ही लाभ होता है जितनी कि इस वस्तु को 460 रुपये में बेचने पर हानि हो, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। ठीक है, इस तरह के जो प्रश्न होते हैं साथियों, ये प्रश्न अच्छे तरह के प्रश्न होते हैं। अगर हमारा बेसिक हमें पता है, क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या कह रही है, अगर हम उस पर चलते हैं तो हम जो जो क्वेश्चन बोल रहा है अगर उस उस टाइप से भी बेसिक से भी क्वेश्चन करने का प्रयास करेंगे तो बिल्कुल आसानी से हम कर पाएंगे। ठीक है, लेकिन अपने को बेसिक भी इसके लिए पता होना चाहिए। अब देखिए बेसिक का क्या मतलब है। बेसिक का मतलब है कि जो क्वेश्चन हमसे जैसे कह रहा है हम क्वेश्चन को वैसे ही लिखते जाए। ठीक है, हमसे क्वेश्चन ने बोला कि एक वस्तु को 540 रुपये में बेचने पर उतना ही लाभ होता है, उतना ही क्या होता है, लाभ, यानी कि उतना ही लाभ होगा जितना कि इसको सात चार सौ साठ रुपये में बेचने पर क्या हो रही है, हानि। यानी कि यहाँ पर ये जो लाभ है वो हानि के क्या है, बराबर है। यानी कि एक तरफ उस वस्तु को बेचने पर जो अपने को लाभ हुआ, दूसरी तरफ उस पर जो हानि हुई उसके क्या है, बराबर है। अब ध्यान से देखिएगा, स्टार्टिंग में जो फर्स्ट लेक्चर मैंने आप लोगों का लिया था तो वहाँ पर लाभ और हानि के फॉर्मूले मैंने आप लोगों को लिखवाए थे कि लाभ कैसे होता है, हानि कैसे होती है। ठीक है, हमें लाभ कब होगा, हमें लाभ जब होगा जब हम वस्तु को हम कम में खरीदे ज़्यादा में बेचें। वस्तु को कम में खरीदे ज़्यादा में बेचें। अगर हम वस्तु को कम में खरीद कर ज़्यादा में बेच रहे हैं तो पक्की बात है हमको लाभ होना है। अगर कोई वस्तु हमने सौ रुपये में खरीदी, एक सौ दस रुपये में बेच दी, तो पक्की बात है ना दस रुपये का फ़ायदा हो गया हमको। यानी कि हम क्या कर रहे हैं, कम में खरीद के ज़्यादा में बेच रहे हैं, तो हमको क्या हो रहा है, पक्की बात है लाभ हो रहा है। यानी कि लाभ का जो फॉर्मूला था वो क्या था, विक्रय मूल्य ज़्यादा होना चाहिए आपका, किससे, क्रय मूल्य से।
सेम अगर इसके उल्टा अपोजिट हम बात करें तो हानि कब होगी? जब हानि तब होगी हमें जब हम किसी वस्तु को ज़्यादा में खरीद के कम में बेच दें। यानी कि कोई वस्तु हमने सौ रुपये की खरीदी, हमने नब्बे रुपये में ही बेच दी, तो दस रुपये का नुकसान हो गया ना भाई। तो वो जो नुकसान हुआ वही क्या है, हानि है। यानी कि हम वहाँ पर क्या कर रहे हैं, क्रय मूल्य हमारा हानि में ज़्यादा होता है और विक्रय मूल्य क्या है, कम होता है। क्रय मूल्य हम किसको कहते हैं, जो वस्तु हम खरीदते हैं वो हमारा मूल्य जो आता है वो क्रय मूल्य, बेचते हैं जो मूल्य होता है वो विक्रय मूल्य होता है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमको विक्रय मूल्य, अब हमें क्रय मूल्य ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, क्रय मूल्य। तो मान लीजिए माना क्रय मूल्य जो उस वस्तु का था वो क्या है, एक्स रुपये। उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है, एक्स रुपये। मैं क्या बोला, मैं ये बोला आपसे कि जैसा जैसा क्वेश्चन कह रहा है बस वैसे वैसे करते जाओ। ठीक है, अगर हम बेसिक से करेंगे तो फिर एक बार बेसिक से करने का फ़ायदा ये होता है कि हमारे दिमाग में चीज़ें सेट हो जाती है कि हाँ ऐसे हो रहा था, तो फिर हम डायरेक्ट ट्रिक सो ट्रिक भी यूज कर सकते हैं। लेकिन एक बार हमारा बेसिक में आना ज़रूरी है। अब देखिए यहाँ पर जो विक्रय मूल्य हैं, यहाँ पर जो विक्रय मूल्य हैं, यहाँ पर विक्रय मूल्य कितना दिया हुआ है, 540 माइनस एक्स बराबर, यहाँ पर क्रय मूल्य क्या हो जाएगा, एक्स माइनस विक्रय मूल्य कितना है, 460। ठीक है, 460, ये 460। ठीक है, इक्वेशन बन गई अपने पास, एक इक्वेशन यहाँ से बन गई, एक इक्वेशन यहाँ से बन गई। बस सोल्व कर दो इसको, अपना आंसर आ जाएगा। ये कितना था, 540 माइनस एक्स बराबर एक्स माइनस चार सौ साठ। जो x है, x को एक तरफ ले लो और जो सेम नंबर है उनको एक तरफ ले लो, तो ये क्या बन जाएगा, ये तो हो जाएगा टू एक्स और ये क्या हो जाएगा, दोनों प्लस हो जाएंगे, ये माइनस है उधर जाएगा, माइनस का माइनस हो जाएगा, तो 460 में 540 क्या हो जाएंगे, प्लस। तो टू एक्स इक्वल कितना आ गया भैया, ये हज़ार। एक्स इक्वल कितना आया, बाई टू बाई टू, यानी कि एक्स इक्वल कितना आया, पाँच सौ रुपये। और ये एक्स ही हमने क्या माना था, क्रय मूल्य, तो क्रय मूल्य कितना आ गया, पाँच सौ रुपये। क्रय मूल्य कितना आया, पाँच सौ रुपये। यानी कि आपको बात समझ में क्या कर रहे थे हम, एक वस्तु को पाँच सौ चालीस रुपये में बेचा, तो हमको ये बोला कि अगर हम उसको 540 रुपये में बेच रहे हैं तो उतना ही लाभ हो रहा है जितना कि हानि हो रही है। ठीक है, हानि कब हो रही है? जब साठ सौ साठ रुपये में बेच रहे हैं, तो लाभ भी उतना ही है जितनी हानि है। तो हमने लाभ और हानि को क्या कर दिया? बराबर कर दिया। लाभ का सूत्र क्या है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। यानी कि अगर हम किसी वस्तु को ज़्यादा में बेचकर कम में खरीद रहे हैं तो लाभ हो रहा है, यानी कि विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। हानि कब होगी? जब अपना क्रय मूल्य ज़्यादा हो, विक्रय मूल्य कम हो। तो फिर इसका सूत्र क्या है? विक्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। आपने को क्रय मूल्य निकालना था तो मैंने क्रय मूल्य को क्या मान लिया? एक्स मान लिया। बस वैल्यू पुट कर दी। विक्रय मूल्य यहाँ 540 था, क्रय मूल्य एक्स है, क्रय यहाँ पर क्रय मूल्य एक्स है, विक्रय मूल्य 460 है। फिर हमारा एक इक्वेशन बन गई। इक्वेशन में हमने एक्स एक्स को एक तरफ ले लिया और जो नंबर थे उनको एक तरफ ले लिया। सोल्व किया तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? पाँच सौ रुपये। और जो एक्स था वही हमने क्या माना था? क्रय मूल्य। यानी कि क्रय मूल्य कितना आ गया मेरे पास? पाँच सौ रुपये आ गया। ठीक है, ये बात समझ में। अब देखो ध्यान से, इसको हम डायरेक्ट कैसे कर सकते हैं। जब भी आपको कोई भी वस्तु पर उतना ही लाभ हो रहा हो और उतनी ही हानि हो रही हो, क्रय मूल्य निकालना हो, तो फिर आपको कुछ भी नहीं करना। इन दोनों को जो आपको दिया हुआ है विक्रय मूल्य, दोनों विक्रय मूल्यों को जोड़कर शॉर्ट में क्या करना है आपको, जब भी ट्रिक करोगे आप तो विक्रय मूल्य को यानी कि एसपी को प्लस करके प्लस करके दो से भाग दे दो। दो से क्या कर दो? भाग दे दो। दो से भाग दे दो। कितना था? यह है 540 और ये कितना है? 460 टू, तो हज़ार सीधा टू, तो ये डायरेक्ट अपना आंसर कितना आ गया? 500। डायरेक्ट अपना आंसर कितना आ गया? 500। ठीक है, ये इस तरह के शॉर्ट भी आप डायरेक्ट कर सकते हो। तो ये जो टाइप्स होते हैं, लगभग मैंने छः टाइप आपको प्रॉफिट एंड लॉस में बताए, कुछ और टाइप्स होते हैं, ठीक है, और भी इसमें कई सारे टाइप्स के प्रश्न बनते हैं, लेकिन वो और जो आपके बड़े एग्जाम होते हैं उनमें वो पूछे जाते हैं, एसएससी लेवल के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें पूछे जाते हैं। जनरली आप लोगों के एग्जाम में इन इन टाइप्स में से ही क्वेश्चन आप लोगों के बैठ जाएंगे, पूरी पूरी संभावना है। अगर ये छः टाइप भी आप लोग अच्छे से करके जाएंगे, इनके क्वेश्चंस की अच्छे से प्रैक्टिस करेंगे, कौन कौन सी इनमें वेराइटीज़ हो सकती है इन छः टाइप्स में भी, क्वेश्चंस को कैसे घुमाया जा सकता है एग्जामिनर्स में, तो ये चीज़ें आपको तब समझ में आएगी जब आप लोग प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे। ठीक है, तो आप लोगों के पास प्रैक्टिस बुक्स होंगे, प्रैक्टिस सेट होंगे, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिएगा। लास्ट में मैं खुद आप लोगों के लिए एक मैराथन लेकर आऊँगा, जिसमें जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन हैं वो सब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उसमें कि कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं, किस लेवल के क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, उन सब के बारे में हम उस मैराथन क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। ये जो प्रॉफिट एंड लॉस वाला टॉपिक था, इसका जो थ्योरेटिकल पार्ट है, ये मेरी तरफ से आ, मैंने आप लोगों के लिए छः टाइप जो है वो कंप्लीट करवा दी है। तो इन जो छः टाइप्स हैं लगभग लगभग इन्हीं में से क्वेश्चन आप लोगों के बैठ जाने चाहिए। और जैसे ही हम आगे और बढ़ते जाएंगे फिर इनके जो और क्वेश्चंस होंगे वो भी हम सोल्व करेंगे, क्वेश्चन से देखेंगे क्या-क्या वेराइटीज़ बन सकती है। ठीक है, अभी तक तो ये जो छः टाइप है, मैंने दो लेक्चर में आप लोगों को छः टाइप कंप्लीट करवा दी है। छः टाइप वो वो छः टाइप हैं जो आपके जीडी के एग्जाम में महत्वपूर्ण हैं। इनमें से लगभग लगभग आपके प्रश्न बनने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। ठीक है, तो मिलते हैं हम फिर अगले वापस लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, एक नई ऊर्जा और सकारात्मकता से, नए टॉपिक में नई थ्योरी के साथ। तब तक आप ये जो चैप्टर्स मैं आप लोगों को कवर करा चुका हूँ इनके क्वेश्चंस करते रहिए। जो क्वेश्चंस आप लोगों को डाउट है, नहीं आते हैं, वो आप कमेंट बॉक्स में कीजिए, हम यहाँ पर उसको सोल्व करवाने की पूरी कोशिश करेंगे आप लोगों को। ठीक है, तब तक के लिए आप लोग ऐसे ही अपनी तैयारी कीजिए। मिलते हैं फिर अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, नई ऊर्जा के साथ, नई सकारात्मकता के साथ। जय हिंद, जय भारत।